इंदुस्तान और से दंगल लिटू चैनल में आप सभी का स्वागत है मैं है कुल से खर्थुबे और आज मैं बाबा भीरगु मुनी के आश्रम दरदर मुनी की आश्रम ददरी मेला बलिया उत्तर परदेश से वीडियो लेकर आया हूँ आप सभी लोग रिस ग्राउंड का व भुपेंदर सिह मुखिया जी नरायनपूर पंचाइब आर्या भोजपूर विहार से और मैं अपने चैनल हिंदुस्तान हर्षे देंगल लिटूब चैनल के माद्यम से मुखिया भुपेंदर सिह जी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ इस बार मुखिया बनने पर कई 15 बार से अलागतार मुखिया प्दर आंप बने रहे हैं और इस बार भी काफी मतों से बीजयि हुए हैं और उन्हीं का घोड़ा है नाग राज घोड़ा अभी आप सभी लोग ददरी बलिया मेला ग्राउंड पर आप सभी लोग नाग राज का परदर्शन देख रहे हैं और इस पे सवारी कर रहे हैं एश्टार सवार सवार राजेस और इनके हाथों में नाग राज घोड़ा कैसा काम कर रहा है एक चीज घोड़े में गौर करने वाली चीज है कि घोड़ा बहुत दिनों से दरवाजे पर बंधा होने की वज़ा से घोड़ा फूल प्रैक्टिस में नहीं है अब देखना एह है कि घोड़ा रेस में क्या करता है और घोड़े का भविश कहां तक जाता है घोड़ा रेस में पार्टिसिपेट करेगा आप सभी लोग इस वीडियो को लाट तक देखिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि नाग राज घोड़े में पामर कैसा है चलने का स्टाइल कैसा है थोटी मोटी जो तुरूटियां आप सभी को दिख रही होगी वीडियो में और समय के साथ सुधार कर लिया जाएगा रेस में एचीज देखने को आप सभी को नहीं मिलेगा आप सभी लोग हिंदुस्तान हर शेदंगल यूटूब चैनल के साथ पने रहिए बलियां का हर अपडेट आप सभी को मिलेगा क्योंकि हिंदुस्तान हर शेदंगल यूटू की गलती है यहां जो कमीटी है सरकार के तरफ से जिनको यह जिमेदारिया दी गई है रेस ग्राउंड बनाने के लिए वो अपनी जिमेदारिया बखुबी से नहीं निभा पा रहे हैं इसलिए घोडे मालिकों में अक्रो से जगह जगह पे मिटिंग किया जा रहा है कि किस से मि मिले तो आप सभी लोग मेरे साथ बने रही है एक बार फिर रजेस का आप सभी लोग घोडा मोड के और उधर से छोड़े हैं और घोडा फुल रफ्तार में फुल पिकप में आप सभी को दिख रहा होगा और भी कई लागतार वीडियो चैनल के माध्यम से आने वाले हैं ज स्क्राइब करवा ये ता कि मेरा भी मनोबल बढ़ता रहे और मैं आप सभी के सामने नया नया वीडियो ले कर आऊं और आप सभी को दिखाऊं आप सभी को नागराज घोडा का चलावा कैसा लगा सवार रजेस की सवारी आप सभी को कैसी लगती है नागराज घोडे में प बहुत बहुत धन्यवाद